दोस्तों, आज हम सीखेंगे WhatsApp में locked chats को कैसे छुपाते हैं, locked chats hide कैसे करते हैं। आपने अगर WhatsApp में किसी चैट को लॉक कर रखा है तो किसी को पता चल जाएगा कि आपने WhatsApp में किसी पर्सनल चैट को लॉक किया हुआ है, क्योंकि WhatsApp में यहाँ पर स्वाइप डाउन करने पर लॉकेट चैट का ऑप्शन दिखाई देता है, तो इसे भी आप hide कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, तो पहले मैं आपको एक चैट लॉक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने आलिया की चैट को सिलेक्ट किया, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक किया, यहाँ पर लॉक चैट और यहाँ पर फिंगरप्रिंट को हमने वेरीफाई कर दिया। यहाँ पर chat hide भी हो गई है और लॉक भी हो गई है, लेकिन यहाँ पर locked chat का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसे hide कैसे करेंगे, तो इसके लिए क्या करना है, locked chats पर क्लिक करना है, यहाँ पर इसे अनलॉक कर लेना है। जो भी चैट को आपने hide किया है, लॉक किया है, वो चैट्स यहाँ पर दिखाई देगी। अब ऊपर में आप देखेंगे locked chats और यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई देंगे, तो थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर चैट लॉक settings पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे सेटिंग है hide locked chats, ये सेटिंग को ऑन करना है। इसके बाद नीचे क्रिएट secret code पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक कोड सेट कर देना है, जैसे कि हम कर देते हैं वन टू थ्री फोर, और जो भी कोड आप यहाँ पर सेट कर रहे हैं आपको उसे कहीं पर लिख कर रख लेना है। अगर आप कोड भूल जाते हैं तो इसके बाद क्या होगा, लॉकेट चैट के अंदर जितनी भी चैट्स आपकी होगी वो सभी डिलीट हो जाएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है, कोड आपको भूलना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कोड इंटर करना है, आप जो भी चाहे वो यहाँ पर नंबर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, फिर से एक बार कोड को यहाँ पर कंफर्म करके डन पर क्लिक करना है। सेटिंग ऑन हो गई, बस अब यहाँ से बैक आना है। बैक आना है तो आप देखेंगे यहाँ पर अब मैं स्वाइप डाउन कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर लॉकेट चैट का जो ऑप्शन है वो दिखाई नहीं दे रहा है, hide हो गया है। WhatsApp को मैंने बंद किया, रिसेंट ऐप से दोबारा मैंने ओपन किया। अब यहाँ पर मैं स्वाइप डाउन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर locked chat का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने WhatsApp के अंदर किसी पर्सनल चैट को hide किया हुआ है, लॉक किया हुआ है। इसी तरह से आप किसी भी ग्रुप को भी hide कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं। अब बात करते हैं locked chats के अंदर जो चैट है उसे आप देखेंगे कैसे, उनसे बातें कैसे करेंगे, वो भी मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको ऊपर में सर्च बार पर क्लिक करना है और जो कोड आपने सेट किया है वही कोड यहां पर इंटर करना है। जैसे कि यहां पर मैंने कोड इंटर कर दिया तो आप देखेंगे यहां पर locked chats का ऑप्शन यहां पर दिखाई दे रहा है। अगर आप यहां पर कोई गलत कोड डालेंगे तो यहां पर आपको locked chat का ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। राइट कोड मैंने डाला, locked chats का ऑप्शन आ गया, इसे मैं ओपन करता हूं। अब यहां से मैं मैसेज वगैरह रीड कर सकता हूं, यहां से मैं चैट वगैरह कर सकता हूं, ठीक है। अब यहां से अगर किसी चैट को आपको बाहर निकालना है तो आपको चैट को इस तरह से सिलेक्ट करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, अनलॉक चैट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना लॉक जो है वो वेरीफाई कर देना है, तो चैट लॉक बाहर आ जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं आलिया की चैट बाहर आ गई है। कहाँ गई दिखा देता हूँ आपको मैं, आलिया की चैट किधर गई, ये रही। चलिए अब बात करते हैं अगर आप locked chat को वापस लाना चाहते हैं तो कैसे लाएंगे, वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहां पर आपको कोड इंटर करना है, locked chats पर क्लिक करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, चैट लॉक सेटिंग पर क्लिक करना है, hide locked chats इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद आप बैक आएंगे तो चैट तो लॉक रहेगी, लेकिन ऊपर में लॉक, लॉक चैट का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर दोस्तों आपको ये video acha लगा है तो चैनल को Subscribe करना, video को लाइक कर देना, शेयर कर देना।